हेलो स्टूडेंट, आज हम Sense Organs के बारे में जानेंगे। Sense Organs होती है बेटा इंद्रियां। हमारे पांच Sense Organs होते हैं जिससे हम देखना, सुनना, सुनना सब कुछ करते हैं। तो कौन कौन से हमारे Sense Organs हैं देखें एक बार। आईज, आईज से हम देखते हैं। नोज, नोज से हम स्मेल करते हैं। ईयर, ईयर से हम सुनते हैं। टंग, टंग से हम टेस्ट करते हैं। और स्किन, स्किन से हम टच करके देखते हैं। इन सब का अपना अपना काम होता है। तो हर एक अंग का अपना काम होता है। तो हर सेंस ऑर्गन के बारे में हम डिटेल से जानेंगे। पहले हम लेते हैं आईज, जिससे हम देखते हैं। कुछ भी देखना, देखो जैसे यहाँ पे पिक्चर बनी हुई है, हम इसको देख रहे हैं। तो ये कौन सा सेंस ऑर्गन हमारा काम कर रहा है? आईज, हमारी आंखें। हमारे को दिख रहा है ना एरोप्लेन फार दूर दिख रहा है, क्लाउड्स हमें दूर दिख रहे हैं। और वो कैसे दिख रहे हैं? हमारी आंखों से। वैन हमें पास नजर आ रही है, नियर। रोड हमें पास नजर आ रही है। और ये सारा कौन कर रहा है? हमारी आईज। तो आईज का काम क्या है? सी, देखना, कोई चीज दूर और कोई चीज पास। ये है हमारा आईज का काम। इसके बाद आता है ईयर। ईयर से हम सुनते हैं। और सुनते क्या है? कुछ भी बजता है, कोई ढोल, ड्रम, फ्लूट, कुछ भी बजना। जैसे कि अगर वायलिन बजता है, अगर बांसुरी बजती है, तो उसकी स्वीट साउंड निकलती है जो हमें अच्छी लगती है। और वो कैसे हमें अच्छी लगती है? हमें अपने कानों से सुनते हैं तो। और कई बार क्या होता है, लाउड स्पीकर बजता है, ढोल बजता है, उसकी साउंड हमारे कानों में हर साउंड लाती है, एक दर्द सा करती है। लेकिन चाहे वो अच्छी साउंड हो, स्वीट साउंड हो, चाहे वो हर साउंड हो, सबको सुनते किससे हम? ईयर से। तो हमारा दूसरा सेंस ऑर्गन क्या हुआ? ईयर। और इसके बाद हम आते हैं अपने थर्ड सेंस ऑर्गन पे, वो है नोज। और नोज से हम करते हैं स्मेल, किसी चीज को सूंघना। जैसे कि फ्लावर की गुड स्मेल आपको अच्छी लगती है, घर में मैगी राइस बने आपको अच्छे लगते हैं, तो वो गुड स्मेल भी हम सूंघते हैं नोज से। बैड स्मेल जैसे डस्टबिन, कहीं कूड़े की कोई स्मेल, बैड स्मेल आना, वो भी हम किससे स्मेल करते हैं? नोज से। कुछ भी सूंघने के लिए हम किसका यूज करते हैं? नोज का, अपनी नाक का। इसके बाद आते हैं हम टंग, अपनी जीभ पे। और जीभ क्या काम करती है? जीभ करती है टेस्ट। जैसे लड्डू मीठा है, ये कौन बताती है हमें? हमारी टंग।
टर्मिट, इमली खट्टी है, नींबू खट्टा है। तो सभी चीज का टेस्ट करने के लिए हम क्या यूज करते हैं? अपनी टंग का। तो एक Sense Organ हमारा है टंग, जीभ, जो हमारे टेस्ट के काम आती है। उसके बाद है फिफ्थ हमारी स्किन। हम स्किन से अपने हैंड से किसी चीज को टच करके फील करते हैं। जैसे गैस पे रखा हुआ कुकर हॉट फील होता है, गरम, तो कैसे पता चला? वो हमें अपनी स्किन से टच करने पे। जलती हुई कैंडल, वो कैसे? स्किन से टच की। आइस, आइस को फील किया, ठंडा कैसे लगा? स्किन से। आइसक्रीम कप, अगर आप आइसक्रीम कप उठाते हैं तब भी आपको ठंडा फील होता है। वो सब कुछ फील किससे होता है? हमें अपनी स्किन से टच करके। तो स्किन का काम टच करना, और जो बताता है हमें हॉट कोल्ड हर चीज के बारे में। टंग का काम है टेस्ट करना। लड्डू खट्टा, इमली, लड्डू मीठा, इमली खट्टी, सब टेस्ट टंग से। नोज का काम स्मेल करना, गुड स्मेल बैड स्मेल के बारे में हमें बताना। ईयर का काम सुनना, अच्छी साउंड बुरी साउंड, किसी को आवाज मारा तो हम सुनते हैं ईयर से। आईज, आईज से हम देखते हैं क्लाउड्स, एरोप्लेन, बर्ड्स, तो कोई चीज दूर कोई चीज पास, हमें सब किसी की सब कुछ पता लगता है आईज से। तो ये थे हमारे, हमारे फाइव Sense Organ. आईज मतलब आंखें जो हमें देखने के काम आती हैं, नोज नाक जिससे हम स्मेल करते हैं, ईयर कान जिससे हम सुनते हैं, टंग जीभ जिससे हम टेस्ट करते हैं, स्किन हमारी त्वचा जिससे हम टच करते हैं। ये है हमारे Sense Organ मतलब इंद्रियां।